इस महिला आरक्षन का क्या भविश्य आप देख रहे हैं कि क्या इसमें कुछ हिड़न है क्या कुछ चूपीवी चीजे हैं नहीं देखिए इस पे तीन पॉइंट्स है नमबर वन अगर ये महिला आरक्षन इमेरेटी लाते हैं पहली बात तो ये है कि भले ही मोदी जे ने बो हो गए मोदी जी लाए तो कॉंग्रेस भीच में 15 साल थी 12-13 साल थी उनों वह नहीं लाए तो वो क्यों नहीं लाए तो सेंस तब हुआ था 2011 में हुआ था, 2001 में हुआ था, तो तब ला सकते थे, बिना census के, बिना deal limitation के, आप नहीं ला सकते, because then you will start accusing the BJP, कि भई ये constituency में आप अरक्षन दे रहो, इतना वो कर रहो, ये तो कैसे, आप तो favor कर रहो आपने उसको, तो जो data है देखिए, वो तो collect करना ही पड़ेगा, सवाल ये है कि हर party ने इस पर दोगलापन दिखाया है, BJP ने कम दिखाया है क्योंकि वो अब ले आए, सबसे आदो Congress ने दिखाया है, और दूसरी बात, जो अभी women erection की बात हो रही है, वो थोड़ा सा अनुराग जी मुद्धा फिर भी पीछे चला गया है, अब ये जो caste census वाली बात आए ये असली divide कर सकता है, क्योंकि देखिए इस पे भी अगर moral obligation है आपका की you must give reservation to women, और मैं मानता हूँ है, भाई देखिए, discriminated against थी, आप शुरू से मानते आए हैं कि उनको उपर उठाने के लिए आपको reservation दीजिए, तो ये moral obligation है, तो आप मुझे ये बताईए, ये सिर्फ politics तक ही क्यों सिमित है भाई, judiciary में क्यों नहीं है, हमारे अभी 25 chief justice है high court के, एक भी women नहीं है, 10 से 11% judges सिर्फ women है supreme court है high court के, आज तक supreme court की chief justice women नहीं हुई, क्यों भई, वहाँ पर आपको साप सूंग जाता है, वहाँ पर reservation क्यों नहीं है, अभी chief justice of India ने कहा government को लताड़ा की women reservation लाओ, आगर मैं कहूं कि supreme court लाइव women reservation, तब क्या हो जाता है इनको, तो यह hypocrisy हर जगा चल रही है, अब मैं क्या बताओ, किस किस के दर्वाजे खट-कटाओ, आपने कास्टिजम की बात की, अभी बिहार में हमने देखा कि जाती का दाधार पर जो आंकड़े आएं हैं, अब आपको क्या लगता है, भविश्य की राजनीती एक बार फिर मंडल का मंडल की होने वाली है? बिलकुल, इसको कोई रोका नहीं जा सकता, क्योंकि ये वोट बैंक की ऐसा है, और अब ये तो सर्वे है, सेंसस के बेस पे नहीं है, लेकिन अगर ये सर्वे भी कह रहा है कि 85% OBC और क्या का है, उस पे एक्स्रीमली OBC है, तो दैट इस 85% of your population, अब मेरिट तो गई फिर ते सरकार बनाई है, कम से कम उन्हें ये तो पता था कि 30 से 35% OBC है, ये तो सबको पता था, तो फिर ऐसा क्यों है कि अब ये BJP को एक्यूज कर रहे है कि जितने सेक्रेटरी है, गवर्नमें वो सिर्फ 2%, अरे आपकी सरकार में तो और भी कम थे, और आपको पता था, भले 85% ना पता OBCU 30% तो पता था, वो तो लाते, वो सिर्फ 3% तक क्यों रखा, तो हिपोक्रिसी हर जगा है, सुप्रीम कोर्ट में नहीं, लेकिन अब आप अगर डिवाइड करना चले, तो मैं आपको वही बताऊंगा, जो एक्स चीफ जस्टिस ते अंबेटकर जी को कोड करते वे क पता था, कि भई आप रेजरवेशन लाइए, मौरल अबलिगेशन है, लेकिन एक लिमिटेट पीरिट तक होनी चाहिए, दस से तीस साल तक होनी चाहिए, क्योंकि अब आप मुझे एक सिंपल सवाल है, हाए ना वाला सवाल है नुराग जी, आपको मैंने कटकरे में खड़ कर दिया, क्या लालू यादव जी के खानदान को रेजरवेशन की जुरूत है, बताईए, अब आप क्यों कह रहे हैं, वो तो यादव है, आज कि उस पर आगर आप चलें, तो कहें हमें तो रेजरवेशन चाहिए, वो लेगे रेजरवेशन, उनके बेटे, उनके पोते, क्यों कि बढ़ बादवेशन, इज झालू यादवेशन?